Hello friends, good morning. Welcome back to my YouTube channel khipal arts. आइए आज बनाते हैं एक नई पेंटिंग। ये पेंटिंग है जो पोस्टर कलर्स से बनी हुई है और शीट का साइज आप कोई भी ले सकते हो according to your choice. Painting poster colours से थोड़ा जल्दी बनती है, जैसे ऑयल कलर्स होते हैं उससे थोड़ा टाइम ज़्यादा लग जाता है, लेकिन पोस्टर कलर्स से पेंटिंग काफ़ी जल्द बन जाती है शॉर्ट साइज़ में। तो इस पेंटिंग को आप ध्यान से देखिए, ये कैसे बनाई गई है, कैसे ड्रॉ की है और कैसे इसको पेंट किया गया है। पेंट आप अच्छे से देखना कि कौन सा कलर कैसे किया गया है, उसको अप्लाई कैसे करना है, क्योंकि वीडियो को अगर आप स्टार्टिंग से एंड तक अच्छी तरह देखोगे तभी आपको सारी वीडियोस अच्छी तरह से समझ आ पाएगी। एक बार में अगर वीडियो को देख के आपको पेंटिंग बनाने में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप वीडियो को दोबारा रिपीट करके देखिए, तभी आपको अच्छी तरह से पता चल पाएगा कि ये पेंटिंग कैसे बनी। शीट का साइज वैसे ये A4 है, वैसे आप साइज़ कोई भी चूज़ कर सकते हैं शीट का। पेंटिंग को आप ध्यान से देखिए, पहले अच्छी तरह से इसको ड्रॉ कीजिए, फिर इसको अच्छी तरह से आप पेंट कीजिए।
पेंट करते टाइम आपके जो पेंट्स हैं, पोस्टर कलर्स हैं जो, उसमें थोड़ा सा पानी पहले ज़रूर डाल लीजिए आप, उससे मिक्सिंग है जो कलर्स की अच्छी हो जाती है। और इसके अलावा जो ब्रश हैं आपके, वो दो ब्रश ज़ीरो और ट्रिपल ज़ीरो और वन नंबर के तीन होने चाहिए। और जो फ्लैट ब्रश हैं वो दो नंबर, चार नंबर, छः नंबर, इन नंबर्स के ब्रश आपके पास होने ज़रूरी हैं, तभी आप painting को अच्छी तरह से बना सकोगे। सारी वीडियो को आप ध्यान से देखिए अच्छी तरह से। और वीडियो को पॉज कर कर के बार बार आप रिपीट करके देख सकते हैं। अगर आपको कोई कलर कॉम्बिनेशन बनाने में प्रॉब्लम आ रही है तो आप कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट्स कर सकते हैं, उसमें हम आपके कमेंट्स को रीड आउट करेंगे और उसका रिप्लाई भी करेंगे ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। तो painting को आप पहले पेंसिल से अगर अच्छी तरह से ड्रॉ करेंगे तो आपको उसमें पेंट करने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि अगर पेंसिल से painting अच्छी तरह से ड्रॉ नहीं हो पाती, जैसे ये painting है हमारी, ये ड्रग्स से रिलेटेड है और जो हम बना रहे हैं ये painting अलग टॉपिक है। तो painting जैसे कि फेस बनाना होता है हमने, जो फेस कलर्स होता है, फेस कलर को कैसे बनाना है वो हमने हाँ अपनी हर वीडियो में आपको बताते हैं।
फेस फेस कलर को बनाने के लिए सबसे पहले उसमें वाइट, लेमन येलो और ऑरेंज कलर, ये तीनों ही मिक्स होते हैं। फेस का कलर आपने चाहे किस तरह का भी बनाना है या कोई नेचुरल पेंटिंग है, नेचर से रिलेटेड है, तो टेक्निक सभी में एक जैसी ही होती है, बस कलर कॉम्बिनेशन और अप्लाई करने का थोड़ा सा मेथड है जो वो थोड़ा सा अलग होता है। उसमें हर पेंटिंग का थोड़ा सा अलग मैटर होता है, अलग मेथड होता है। आप अगर कोई भी पेंटिंग बनाते हो, कैसी भी है, वो पोर्ट्रेट है या सीनरी है, Hello friends, good morning, welcome back to my YouTube channel Khipal Arts. आइए आज बनाते हैं एक नई पेंटिंग। ये पेंटिंग है जो पोस्टर कलर्स से बनी हुई है और शीट का साइज आप कोई भी ले सकते हो according to your choice. Painting poster colours से थोड़ा जल्दी बनती है, जैसे ऑयल कलर्स होते हैं उससे थोड़ा टाइम ज़्यादा लग जाता है, लेकिन पोस्टर कलर्स से पेंटिंग काफ़ी जल्द बन जाती है शॉर्ट साइज़ में। तो इस पेंटिंग को आप ध्यान से देखिए, ये कैसे बनाई गई है, कैसे ड्रॉ की है और कैसे इसको पेंट किया गया है। पेंट आप अच्छे से देखना कि कौन सा कलर कैसे किया गया है, उसको अप्लाई कैसे करना है, क्योंकि वीडियो को अगर आप स्टार्टिंग से एंड तक अच्छी तरह देखोगे तभी आपको सारी वीडियोस अच्छी तरह से समझ आ पाएगी। एक बार में अगर वीडियो को देख के आपको पेंटिंग बनाने में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप वीडियो को दोबारा रिपीट करके देखिए, तभी आपको अच्छी तरह से पता चल पाएगा कि ये पेंटिंग कैसे बनी। शीट का साइज वैसे ये A4 है, वैसे आप साइज़ कोई भी चूज़ कर सकते हैं शीट का। पेंटिंग को आप ध्यान से देखिए, पहले अच्छी तरह से इसको ड्रॉ कीजिए, फिर इसको अच्छी तरह से आप पेंट कीजिए। पेंट करते टाइम आपके जो पेंट्स हैं, पोस्टर कलर्स हैं जो, उसमें थोड़ा सा पानी पहले ज़रूर डाल लीजिए आप, उससे मिक्सिंग है जो कलर्स की अच्छी हो जाती है। और इसके अलावा जो ब्रश हैं आपके, वो दो ब्रश ज़ीरो और ट्रिपल ज़ीरो और वन नंबर के तीन होने चाहिए। और जो फ्लैट ब्रश हैं वो दो नंबर, चार नंबर, छः नंबर, इन नंबर्स के ब्रश आपके पास होने ज़रूरी हैं, तभी आप पेंटिंग को अच्छी तरह से बना सकोगे। सारी वीडियो को आप ध्यान से देखिए अच्छी तरह से।
और वीडियो को पॉज कर कर के बार बार आप रिपीट करके देख सकते हैं। अगर आपको कोई कलर कॉम्बिनेशन बनाने में प्रॉब्लम आ रही है तो आप कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट्स कर सकते हैं, उसमें हम आपके कमेंट्स को रीड आउट करेंगे और उसका रिप्लाई भी करेंगे ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। तो painting को आप पहले पेंसिल से अगर अच्छी तरह से ड्रॉ करेंगे तो आपको उसमें पेंट करने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि अगर पेंसिल से painting अच्छी तरह से ड्रॉ नहीं हो पाती, जैसे ये painting है हमारी, ये ड्रग्स से रिलेटेड है और जो हम बना रहे हैं ये painting अलग टॉपिक है। तो painting जैसे कि फेस बनाना होता है हमने, जो फेस कलर्स होता है, फेस कलर को कैसे बनाना है वो हमने हाँ अपनी हर वीडियो में आपको बताते हैं। फेस फेस कलर को बनाने के लिए सबसे पहले उसमें वाइट, लेमन येलो और ऑरेंज कलर, ये तीनों ही मिक्स होते हैं। फेस का कलर आपने चाहे किस तरह का भी बनाना है, या कोई नेचुरल painting है, नेचर से रिलेटेड है, तो टेक्निक सभी में एक जैसी ही होती है, बस कलर कॉम्बिनेशन और अप्लाई करने का थोड़ा सा मेथड है जो वो थोड़ा सा अलग होता है। उसमें हर painting का थोड़ा सा अलग मैटर होता है, अलग मेथड होता है। आप अगर कोई भी painting बनाते हो, कैसी भी है, वो पोर्ट्रेट है या सीनरी है।